Class-9 के चैप्टर सेवन का एग्जाम्पल नाइन है हमारे पास। क्वेश्चन में हमसे बोला गया है D is a point on side B C of triangle A B C. एक ट्राइंगल है हमारे पास ए बी सी, उस ट्राइंगल ए बी सी की जो बी सी साइड है उस बी सी साइड पर कहीं ना कहीं पॉइंट डी है, ठीक है, such that A D is equal to A C. और इस फिगर में जो ए डी है वो ए सी के इक्वल है, ये वाली साइड जो है इस साइड के इक्वल है। Show that A B greater than A D. तो हमें ये चीज़ शो करनी है कि जो ए बी है वो ग्रेटर देन है ए डी से, यानी कि ए डी से बड़ी है ए बी, ये चीज़ हमें यहाँ पर शो करनी है। तो सबसे पहले जो चीज़ हमें गिवन है हमने उसको लिख लिया है, उसके बाद जो चीज़ हमें प्रूफ करनी है हमने उसको लिख लिया है। अब हम इसका प्रूफ स्टार्ट करते हैं। अब देखिए सबसे पहली बात, हम यहाँ पर एंगल्स को नाम दे लेते हैं। हमने इस एंगल को बोला एंगल वन और इस एंगल को बोला एंगल टू और इस एंगल को बोला एंगल थ्री, ठीक है। जिन एंगल्स का हमें यूज़ करना है उन्हीं एंगल्स को हमने यहाँ पर जो है दिखा दिया है। अब देखिए जो हमें गिवन था हम उसका यूज़ करेंगे। हमें क्वेश्चन में गिवन था कि जो ए डी है वो ए सी के इक्वल है, ये चीज़ हमें गिवन है। अब जब ए डी ए सी के इक्वल गिवन है तो हमें ये मालूम है कि अगर कोई दो ट्रायंगल इस तरह के होते हैं, अगर कोई एक ट्रायंगल ऐसा होता है कि उसमें आमने सामने की साइड्स इक्वल होती हैं तो उनके आमने सामने के एंगल्स भी इक्वल होते हैं। तो जब ए डी ए सी के इक्वल है तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो एंगल वन होगा और एंगल टू होगा, एंगल वन एंगल टू भी बराबर होंगे जब ये दोनों की दोनों साइड्स इक्वल हैं तो ये दोनों एंगल्स भी आपस में इक्वल होंगे, ठीक है। इसे इक्वेशन हम फर्स्ट ले लेते हैं। अब देखिए अब हम बात करेंगे in triangle A B D में। तो in triangle, in triangle A B D, तो अगर ए बी डी ट्राइंगल में हम बात करते हैं तो ए बी डी ट्राइंगल ये वाला है और ए बी डी ट्राइंगल का जो एंगल वन है वो एक्सटीरियर एंगल है। तो आप हमेशा ये ध्यान रखें कि जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो अपने अंदर वाले को छोड़ करके बाकी इन दोनों एंगल्स के टोटल के इक्वल होता है। अगर हम यहाँ पर इक्वलिटी की बात करते हैं तो जो एक्सटीरियर एंगल होता है, बाहर का एंगल, वो अपने अंदर वाले इंटीरियर एंगल को छोड़ के बाकी इन दोनों के टोटल के इक्वल होता है। और अगर ग्रेटर देन लेस देन की बात करते हैं तो जो एक्सटीरियर एंगल होता है वो अपने अंदर वाले इंटीरियर एंगल को छोड़ के इन दोनों से ग्रेटर होता है। यानी कि अगर हम एंगल वन और एंगल थ्री की बात करें तो एंगल वन एंगल थ्री से बड़ा होगा, और अगर एंगल वन और एंगल इसकी बात करते हैं तो एंगल वन इससे भी बड़ा होगा। तो यहाँ पर हम इन दोनों एंगल्स की बात कर रहे हैं तो जो एंगल वन होगा वो ग्रेटर होगा किससे, एंगल थ्री से, ठीक है। अब अगर हम इक्वेशन फर्स्ट से देखते हैं तो from equation first, from equation first, अगर इक्वेशन फर्स्ट से हम देखते हैं तो angle one, angle one angle two के इक्वल था, तो जहाँ पर एंगल वन लिखा वहाँ पर एंगल टू लिख सकता हूँ मैं, तो एंगल वन की जगह एंगल टू लिख सकते हैं और ये जो है ग्रेटर हो जाएगा एंगल थ्री के।
अब हमने ये देखा कि एंगल टू जो है वो एंगल थ्री के इक्वल है। अब एंगल टू और एंगल थ्री जो आ रहे हैं वो ए बी सी ट्राइंगल में आ रहे हैं, तो हम यहाँ पर काम करेंगे इन ट्राइंगल ए बी सी। तो ट्राइंगल ए बी सी में जब हम देखेंगे तो एंगल टू जो है वो ग्रेटर है एंगल थ्री के। जब एंगल टू एंगल थ्री से ग्रेटर है तो अब हम ए बी सी ट्राइंगल में बात कर रहे हैं, तो एंगल टू के जो सामने वाली जो लाइन है ए बी वो क्या होगी, ग्रेटर होगी एंगल थ्री के सामने वाली जो लाइन है ए सी उससे। ठीक है, तो हमारे पास आ चुका है जो ए बी है वो ग्रेटर है किससे, ए सी से। अब हमने एक चीज़ और ये देखी है कि जो हमें गिवन में था वो ए सी और ए डी आपस में इक्वल गिवन था, तो अगर कहीं पर ए सी लिखा हुआ है तो वहाँ पर हम ए डी भी लिख सकते हैं क्योंकि दोनों के दोनों इक्वल हैं। तो यहाँ पर हम फ्रॉम गिवन, गिवन जो ए बी है, ए बी को आप ऐसे ही रखेंगे, ग्रेटर देन ए सी की जगह हम क्या रख सकते हैं, ए डी। तो यहाँ पर कितना आ चुका है, ए डी। तो हमें यहाँ पे जो प्रूफ करना था A B greater than A D, तो A B greater than A D हमारे पास आ चुका है। यही हमें प्रूफ करना था, ये प्रूफ हो चुका है।